Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज हम बात करने वाले हैं shilajit से मिलने वाले कुछ बहुत ही अमेजिंग और 100% साइंटिफिकली प्रूवन हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। इस वीडियो में आप जानेंगे कि shilajit क्या चीज़ होती है, इसको इस्तेमाल आपको किस तरीके से करना चाहिए, shilajit लेते समय किन किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए और लास्टली मैं आपको बताऊंगा कि क्या गर्मी के मौसम में shilajit को इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं, और अगर हाँ तो किस तरीके से। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, shilajit एक चिपचिपा टार लाइक सब्सटेंस होता है, यानी तारकोल की तरह दिखाई देने वाली एक चीज़ होती है जो कि हाई एल्टीट्यूड हिमालयन रॉक्स में मिलती है। आयुर्वेद में हजारों साल से shilajit को बहुत सारी अलग-अलग बीमारियों के इलाज में यूज़ किया जाता रहा है। जहां आयुर्वेद में shilajit को एक रसायन माना जाता है जो कि हमारी बॉडी को रिजुविनेट करता है, एनर्जी और स्टेमिना को बढ़ाता है, वहीं मॉडर्न रिसर्च में पाया गया है कि इसमें मौजूद फुल्विक एसिड, ह्यूमिक एसिड और 80 से भी ज़्यादा अलग-अलग मिनरल्स की वजह से हमें shilajit के सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। वैसे आप चाहे आयुर्वेद में बिलीव करते हो या चाहे आप मॉडर्न साइंस को मानते हो, एक बात तो साफ है कि दोनों ही सिस्टम्स में shilajit को एक ज़बरदस्त फ़ायदेमंद हेल्थ टॉनिक माना जाता है। दोस्तों, वैसे तो shilajit खाने से सर से पैर तक आपको अनेकों छोटे बड़े फ़ायदे मिलते हैं, लेकिन यहाँ मैं आपको सिर्फ छः मेन मेन फ़ायदे बताऊंगा जो कि अब साइंटिफिकली प्रूवन भी हो चुके हैं। वैसे इन फ़ायदों के बारे में बताने से पहले मैं आपको ये भी बताता चलूं कि shilajit को मेल्स और फीमेल्स यानी मर्द और औरत दोनों ही लोग ले सकते हैं। अक्सर लोग ये मानते हैं कि shilajit सिर्फ मर्दों के ही लिए होता है, जो कि एक मिथ है, एक गलत धारणा है। तो सबसे पहला फ़ायदा जो कि shilajit से आपको मिलता है वो है आपके ब्रेन फंक्शन के लिए। जी हाँ दोस्तों, shilajit आपके ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करने का काम करता है, जिससे आपका दिमाग ज़्यादा अच्छी तरीके से काम करता है, आपकी याददाश्त बढ़ती है और बढ़ती उम्र में जब हमारे दिमाग में कमज़ोरी आने लगती है तो shilajit इस कमज़ोरी वाले प्रोसेस को भी स्लो डाउन कर देता है। International journal of Alzheimer's disease में एक स्टडी में इस बात का खुलासा किया गया है कि shilajit में मौजूद कुछ कंपाउंड्स कॉग्निटिव डिसऑर्डर्स जैसे कि अल्जाइमर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, shilajit हमारी बॉडी के अंदर नेचुरल एजिंग प्रोसेस को भी स्लो डाउन कर देता है। shilajit को आयुर्वेद में एक बहुत ही बढ़िया रसायन माना जाता है जो कि बॉडी में यूथफुलनेस बनाए रखता है। इसको लेने से बॉडी में ओजस बढ़ता है, सभी दोष बैलेंस रहते हैं, जिसकी वजह से हम निरोगी बने रहते हैं। shilajit में मौजूद फुल्विक एसिड एंटी इंफ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिससे बॉडी में एजिंग प्रोसेस स्लो हो जाता है और आप अपनी उम्र से ज़्यादा जवान दिखाई देते हैं और फील भी करते हैं। shilajit का तीसरा और बहुत ही इंपॉर्टेंट फ़ायदा मिलता है मेल्स के लिए। दोस्तों, shilajit मेल्स में स्पर्म काउंट को और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को भी बूस्ट करता है।
टेस्टोस्टेरोन हार्मोन हमारी उम्र बढ़ने के साथ साथ कम होने लगता है और इसकी वजह से मेल्स में कई बार सेक्सुअल प्रॉब्लम्स जैसे कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन, लो लिबिडो और वीकनेस वगैरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और इसीलिए लोग अपनी सेक्सुअल हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए अक्सर shilajit का इस्तेमाल करते हैं। इनफैक्ट 99% लोग shilajit को सिर्फ और सिर्फ इसी बेनिफिट के लिए यूज़ किया करते हैं और इसी वजह से ये इतना ज़्यादा पॉपुलर है। वैसे जब भी कोई चीज़ बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है दोस्तों, तो उसमें मिलावट और डुप्लीकेसी भी उतनी ही ज़्यादा बढ़ने लगती है, ताकि जो डिमांड है उसका फ़ायदा उठाया जाए और उससे ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाए जाएँ। shilajit के साथ भी आजकल ऐसा ही हो रहा है। मार्केट में बहुत सारे सैकड़ों shilajit के ब्रांड भरे पड़े हैं, लेकिन इनमें से सिर्फ मुट्ठी भर प्रोडक्ट्स ही ऐसे हैं जो कि असली हैं और रिलायबल हैं। ऐसा ही एक रिलायबल ब्रांड जिसके बारे में आज मैं आपको बताना चाहता हूं, जो कि 100% असली shilajit से बनता है, वो है Sesa Himalayan shilajit. Sesa Himalayan shilajit resin form में आता है, जो कि आयुष सर्टिफाइड है और ऑथेंटिक आयुर्वेदिक शोधन प्रोसेस से प्योरीफाई किया जाता है। इसी वजह से ये पूरी तरह से साफ तो हो जाता है, लेकिन इसकी पोटेंसी के ऊपर कोई निगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ता है। Sesa Himalayan shilajit में इसीलिए आपको high percentage of fulvic acid मिलती है। कंपनी का दावा है कि इसके हर एक पैक के अंदर आपको मिनिमम 60% या फिर उससे भी ज़्यादा फुल्विक एसिड मिलेगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि जितना ज़्यादा फुल्विक एसिड shilajit में होगा, इसके हेल्थ बेनिफिट्स उतने ही ज़्यादा आपको मिलेंगे। Sesa Himalayan shilajit लेने से आपकी परफॉर्मेंस और स्टेमिना बढ़ता है, आपकी वाइटैलिटी इंप्रूव होती है। इसको लेने से आपका दिमाग भी तेज़ बनता है, स्ट्रेस और फैटीग कम होती है और इसके अंदर एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि आपके अंदर उम्र का असर कम कर देती हैं। इसको लेने के लिए आपको सिर्फ एक मटर के दाने के बराबर यानी करीब 200 से 250 मिलीग्राम इसको लेना है और 100 एम एल गुनगुने पानी में या फिर दूध में इसको डाल के पहले अच्छी तरीके से इसको डिज़ोल्व कर लेना है। जब ये shilajit आपका अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो जाए तो इसको आप पी लीजिए। इसको सुबह सुबह आप ले सकते हैं नाश्ते में या फिर आप रात के समय भी इसको ले सकते हैं। दोस्तों, Sesa Himalayan shilajit का हर एक पैक इंडिपेंडेंट लैब रिपोर्ट के साथ आता है। इसके पैक को जब आप खोलेंगे तो सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके की दिखाई देने वाली ये एनालिटिकल रिपोर्ट मिलेगी। ये बेसिकली लैब रिपोर्ट है जो कि हर एक पैक के साथ आती है और ये रिपोर्ट इंडिपेंडेंट लैब द्वारा इस प्रोडक्ट को पूरी तरह से टेस्ट करने के बाद दी जाती है। अगर इसकी रिपोर्ट को आप पढ़ें तो फुल्विक एसिड इसमें 62.17% और जो हैवी मेटल्स होते हैं जैसे कि लेड है, कैडमियम है, आर्सेनिक है और मरकरी है, ये सब भी इस प्रोडक्ट ने इस सैंपल में पास किए हुए हैं। यानी इन शॉर्ट ये प्रोडक्ट आपके यूज़ के लिए पूरी तरीके से सेफ है। तो अगर आप shilajit यूज़ करना चाहते हैं तो Sesa Himalayan shilajit आपके लिए एक काफ़ी अच्छा और रिलायबल ऑप्शन हो सकता है।
इसके बारे में अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं या फिर इसको परचेज करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। वहाँ से क्लिक करके आप Sesa Himalayan Shilajit के बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं और अगर आपको पसंद आए तो इसको परचेज भी कर सकते हैं। दोस्तों, shilajit का चौथा फ़ायदा मिलता है एनीमिया यानी खून की कमी में। shilajit में आयरन और ह्यूमिक एसिड काफ़ी होता है जो कि खून की कमी को दूर करता है और बॉडी में हीमोग्लोबिन को बढ़ाने का काम करता है, जिससे कमज़ोरी दूर होती है। एनीमिया के अलावा shilajit क्रॉनिक फैटीग को भी कम करता है। क्रॉनिक फैटीग का मतलब होता है कि आपके बॉडी में हर समय आपको थका थका महसूस होना, कुछ काम करने में मन नहीं लगना और एनर्जी कम हो जाना। shilajit बॉडी में सेल्यूलर फंक्शन को इम्प्रूव करता है, जिससे बॉडी की एनर्जी बढ़ती है और क्रॉनिक फैटीग कम होने लगती है। दोस्तों, shilajit का एक रेयर बेनिफिट जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं वो ये है कि ये हमारी बॉडी के अंदर लीवर कैंसर से भी लड़ता है। इस बारे में कुछ स्टडीज़ हो चुकी हैं जिनमें पाया गया कि जब कुछ खास तरह के लीवर कैंसर पेशेंट्स को shilajit दिया गया तो इससे जो कैंसरस सेल्स थी लीवर की वो नष्ट होने लगी और इसीलिए ये कहा जाता है कि shilajit का रेगुलर इस्तेमाल करने से हमारी बॉडी में लीवर कैंसर होने का रिस्क काफ़ी हद तक कम हो जाता है। दोस्तों, जब भी मैं लोगों से shilajit के बारे में बात करता हूं तो एक सबसे कॉमन सवाल जो अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं वो ये कि क्या shilajit को गर्मी के मौसम में इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं। दोस्तों, shilajit की तासीर गर्म होती है, इसलिए अक्सर लोग इसे गर्मी में लेने से डरते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको गर्मी में नहीं ले सकते हैं। shilajit को आप 12 महीने यूज़ कर सकते हैं। बस अगर गर्मी में इसको आप लेते हैं तो एक बात का आपको ख़ास ध्यान रखना है और वो ये कि गर्मी में इसे हमेशा आपको दूध के साथ इस्तेमाल करना है। और दूसरी बात का आपको ध्यान ये रखना है कि इसको लेने के बाद दिन भर अच्छी खासी क्वांटिटी में आपको पानी जो है वो पीते रहना है, जिससे कि जो shilajit की गर्मी है वो न्यूट्रलाइज हो सके। अगर आप ऐसा करते हैं तो बिना झिझक आप shilajit को गर्मी के मौसम में भी इस्तेमाल कर पाएंगे। अब बात करते हैं कि shilajit की डोजेज क्या होती है, इसको आपको कितना लेना चाहिए। दोस्तों, shilajit को रोज़ाना 200 से 500 मिलीग्राम तक आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप shilajit को रेजिन फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं तो एक मटर के दाने के बराबर इसको आप ले सकते हैं। इतना shilajit लेने से आपको करीब 200 से 250 मिलीग्राम के आसपास shilajit मिल जाता है। लेकिन अगर आप कैप्सूल फॉर्म में इसको लेना चाहते हैं तो जो भी मैन्युफैक्चरर है जिसका आप प्रोडक्ट ले रहे हैं उसकी डोज के हिसाब से, रिकमेंडेशन के हिसाब से आपको इसको लेना चाहिए। अब आइए बात करते हैं shilajit के कुछ पोटेंशियल साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, प्रिकॉशंस के बारे में। दोस्तों, shilajit यूजुअली पूरी तरह से सेफ होता है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, लेकिन कुछ लोगों में इसे लेने से एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं, चक्कर आ सकते हैं और दिल की धड़कन तेज़ भी हो सकती है।
अगर इस तरह का कोई भी साइड इफेक्ट आपको shilajit लेने के बाद नज़र आता है अपने अंदर, तो आपको shilajit लेने से बचना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके अंदर कोई दिल की बीमारी है या अगर आपको गाउट की शिकायत है, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ रहता है, या फिर अगर आपको किडनी स्टोन्स हैं, तो ऐसे में भी आपको shilajit नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई शंका है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे दोस्तों हम लोग हर रोज़ आपको अलग-अलग तरह की हेल्थ टिप्स वगैरह भी देते रहते हैं, तो आप हमारे इस इंस्टाग्राम हैंडल को भी ज़रूर फॉलो करिए। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.